संयुक्त राष्ट्र की ताज़ा व्यापार रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस महामारी के चलते वैश्विक अर्थव्यवस्था इस साल मंदी में चली जाएगी, जबकि भारत और चीन पर असर नहीं होने की उम्मीद की जा रही है। रिपोर्ट के अनुसार इस दौरान खरबों डॉलर का नुकसान होगा और विकासशील देशों के लिए एक बड़ा संकट खड़ा हो जाएगा। इस संदर्भ में संयुक्त राष्ट्र ने कहा है कि कोरोना वायरस संकट के चलते विकासशील देशों में रह रहे दुनिया के करीब दो तिहाई लोग अभूतपूर्व आर्थिक संकट का सामना कर रहे हैं और साथ ही इन देशों की मदद के लिए दो हज़ार पाँच सौ अरब डॉलर के राहत पैकेज की सिफारिश भी की गई है। संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन के एक ताज़ा विश्लेषण में कहा गया है कि दुनिया की दो तिहाई आबादी प्रभावित होगी और अगले दो वर्षों के दौरान विकासशील देशों में करीब दो हज़ार अरब डॉलर से तीन हज़ार अरब डॉलर के बीच विदेशों से आने वाला निवेश प्रभावित हो सकता है। U N C T A D ने कहा है कि हाल में विकसित अर्थव्यवस्थाओं और चीन ने भारी भरकम सरकारी पैकेज की घोषणा की है। जी ट्वेंटी के मुताबिक उनकी अर्थव्यवस्था को सहारा देने के लिए ये पैकेज कुल पांच हज़ार अरब डॉलर का होगा। रिपोर्ट में कहा गया है कि ये एक अभूतपूर्व संकट है जिसके लिए अभूतपूर्व फैसले करने हैं। U N C T A D ने कहा है कि इन राहत उपायों के बावजूद वैश्विक अर्थव्यवस्था इस साल मंदी के दौर में चली जाएगी और इससे अरबों खरबों डॉलर के वैश्विक निवेश का नुकसान होगा, जो विकासशील देशों के लिए गंभीर मुसीबत बन जाएगा। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।